जय श्री राम मित्रों। मित्रों, मैं आज आप सबको धनतेरस 2022 के बारे में बताने जा रहा हूं। इसमें मैं आप सबको बताऊंगा कि कौन सा सामान नहीं खरीदना चाहिए जिसको खरीदना अशुभ माना जाता है। मित्रों, देश भर में 23 अक्टूबर 2022 को धनतेरस का त्योहार मनाया जाएगा। इस दिन ज्यादातर लोग नए सामान को खरीदना पसंद करते हैं। ऐसा माना जाता है कि इस दिन खरीदा गया सामान काफी शुभ होता है। बता दें कि धनतेरस पर सोने चांदी की चीजें खरीदना, बर्तन की खरीदारी, झाड़ू और धनिये की खरीद काफी शुभ मानी जाती है। लेकिन कुछ ऐसी भी चीजें होती है जिनको अशुभता का प्रतीक माना जाता है। आइए मैं आप सबको बताता हूं कि 23 अक्टूबर को धनतेरस के दिन आपको किन चीजों को खरीदने से बचना चाहिए, क्योंकि ये चीजें खरीदना अशुभ होता है। जो पहला है वह है स्टील से बनी चीजें। ऐसा देखा जाता है कि धनतेरस के दिन बहुत व्यक्ति अपने घर पर स्टील के बर्तन खरीद कर ले आते हैं, जबकि इन्हें खरीदना अशुभ माना जाता है। स्टील शुद्ध धातु नहीं होता है, इस पर राहु का प्रभाव ज्यादा होता है। आपको सिर्फ प्राकृतिक धातुओं की ही खरीदारी करनी चाहिए। मानव निर्मित धातुओं में से आप केवल पीतल की खरीद ही कर सकते हैं। नंबर दो, एल्युमिनियम का सामान। एल्युमिनियम के सामान की खरीदारी को भी अशुभ माना जाता है। बता दें कि इस धातु पर भी राहु का प्रभाव ज्यादा होता है। एल्युमिनियम को दुर्भाग्य का सूचक माना गया है। आप त्योहार के दिन एल्युमिनियम की खरीद से बचें। नंबर तीन, लोहे की वस्तु। ज्योतिष शास्त्र के मुताबिक लोहे को शनिदेव का कारक माना जाता है। धनतेरस के दिन किसी भी व्यक्ति को लोहे से बनी चीजों की खरीद नहीं करनी चाहिए। ऐसा करने से आप पर धनतेरस के दिन कुबेर की कृपा नहीं होगी। नंबर चार, नुकीली या धारदार चीजें। धनतेरस के त्योहार के दिन आपको नुकीली या धारदार चीजें जैसे चाकू, कैंची, पीन, सुई या अन्य धारदार सामान खरीदने से बचने चाहिए। इस दिन इन चीजों की खरीदना शुभ नहीं माना जाता है। नंबर पांच, प्लास्टिक का सामान। ऐसा माना जाता है कि प्लास्टिक के बर्तन या प्लास्टिक की कोई सामान से बरकत नहीं देता है, इसलिए धनतेरस के त्योहार के दिन आप प्लास्टिक से बने किसी भी सामान की खरीदना खरीदारी ना करें, यह आपके लिए अशुभ साबित होगा।
नंबर छह, चीनी मिट्टी के बर्तन। धनतेरस के त्योहार के दिन सेरामिक चीनी मिट्टी से बने बर्तन या गुलदस्ते को नहीं खरीदने चाहिए। इन चीजों में अस्थायित्व नहीं रहता है, जिससे घर में बरकत की कमी रहती है। इसलिए किसी भी व्यक्ति को सेरामिक से बनी चीजों को बिल्कुल नहीं खरीदना चाहिए। नंबर सात, कांच के बर्तन। ऐसा माना जाता है कि कांच का संबंध राहु से होता है, इसलिए धनतेरस पर आपको कांच के बर्तन की खरीद से बचना चाहिए। और यह भी कहा जाता है कि इस दिन कांच की चीजों का इस्तेमाल भी नहीं करना चाहिए, यह काफी अशुभ होता है। नंबर आठ, काले रंग की चीजें। धनतेरस के दिन आप काले रंग की चीजों की खरीदारी से बचना चाहिए आपको। यह त्योहार काफी शुभ त्योहार है और काले रंग को हमेशा से ही दुर्भाग्य का प्रतीक माना जाता है, इसलिए धनतेरस के त्योहार के दिन आपको काले रंग की चीजों की खरीदारी नहीं करना चाहिए। खाली बर्तन घर में ना लाएं। धनतेरस के दिन आप अगर कोई भी बर्तन खरीद रहे हैं तो उसको घर में खाली ना लेकर आए। अगर आप घर में उस बर्तन को लेकर भी आ रहे हैं तो अगर कुछ वस्तु मार्केट से नहीं खरीदे हैं तो उसमें जल या कोई और चीजें भरकर ही घर के अंदर लाएं, जैसे उसमें पानी डाल दें, चावल या किसी दूसरी सामग्री को ही डालकर घर के अंदर लेकर आएं, यह शुभ होगा। नंबर दस, मिलावटी चीजें। धनतेरस के दिन यदि कोई व्यक्ति तेल या घी जैसी चीजों को खरीदने जा रहा है तो उन्हें थोड़ा सतर्क रहना होगा। ज्यादातर ऐसा देखा जाता है कि इन चीजों में मिलावट पाई जाती है। धनतेरस के त्योहार के दिन आप अशुद्ध तेल या घी का दीपक ना जलाएं। मित्रों, ये छोटी छोटी उपाय, ये छोटी छोटी जानकारी अगर आप अपने जीवन में इसको लागू करें तो निश्चित ही आपको इसका फल प्राप्त होगा। मित्रों, यह जानकारी आपको कैसी लगी? अगर यह जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके एक लाइक कर देना, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है। और हाँ, बेल आइकन को दबाना ना भूलना, क्योंकि मैं इस चैनल पर हिंदू सनातन धर्म से जुड़ी व्रत त्योहार, पूजा पाठ और वेद पुराणों में वर्णित सिद्ध चमत्कारी मंत्रों के वीडियो रेगुलर बेस पर लेकर आता रहता हूं, जिसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और आप इसका लाभ प्राप्त कर सके। तब तक के लिए इतना ही, धन्यवाद।